जैसा कि सभी जानते हैं कि हमारी इस पृथ्वी पे एक नियम है कि गर्म पदार्थ हमेशा ही ऊपर की तरफ उठता है और ठंडा पदार्थ हमेशा नीचे की ओर गति करता है। तो इसी नियम को आधार मानेंगे अपने संवहनीय तरंग सिद्धांत में, और जो दिया था आर्थर होम्स ने उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस के समय के अंदर, उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस के अंदर इन्होंने ये सिद्धांत दिया था। आर्थर होम्स जिन्होंने इस पृथ्वी को, जो अंदरूनी भाग है इसका, इसको दो भागों में बांटा है। बाहरी भाग जिसे हम क्रस्ट कहते हैं और अंदर जो कि अर्धतरल अवस्था में है उसे अधस्तर कहा जाता है। ऊपरी भाग क्रस्ट और अंदर वाले भाग को क्या है, अधस्तर कहा जाता है। ऊपरी भाग कठोर है जो इस अंदर के अधस्तर तरल के ऊपर, अर्ध तरल के ऊपर, अधस्तर के ऊपर स्थित है। तो ये जो स्थिर भाग है जो ऊपर क्रस्ट के रूप में है, इसके नीचे अधस्तर के अंदर टोटली संपूर्ण भाग के अंदर रेडियोधर्मी पदार्थ पाए जाते हैं। रेडियोधर्मी पदार्थ क्या है? रेडियोधर्मी पदार्थ जो स्वतः ही क्या है, ऊर्जा निष्कासित करते रहते हैं, उनमें से स्वतः ही विकिरण होता रहता है। यूरेनियम, थोरियम, इस प्रकार अल्फा, बीटा, गामा, इन किरणों को भी आप इसमें शामिल कर सकते हो। तो ये रेडियोधर्मी पदार्थ हैं, ये सतह के ऊपर से अंदर लगातार मिलते हैं, लेकिन इनकी अधिकता जो है, रेडियोधर्मी पदार्थों की अधिकता है, वो सतह के पास, आप इस चित्र में देख सकते हैं, सतह के पास अधिक मिलती है, यानी कि इस क्रस्ट के पास मिलती है। अध स्तर के अंदर रेडियोधर्मी पदार्थों की कमी पाई जाती है। अब बात करते हैं कि ये उष्मा का निस्तारण, उष्मा निस्तारित करते रहते हैं, तो क्या केंद्र भाग का तापमान ज़्यादा होगा या जहां ये अधिक मिलते हैं वहां का तापमान ज़्यादा होगा?
अपने तो यही सोचेंगे कि जहां पर इनकी अधिकता मिलती है वहां पर तापमान अधिक होगा, लेकिन होम्स महोदय ने कहा कि जो केंद्र भाग में जहां पर इनकी अल्पता पाई जाती है, रेडियोधर्मी पदार्थ कम पाए जाते हैं, वहां पर ये ऊष्मा को पैदा करते हैं, लेकिन ये ऊष्मा निष्कासित नहीं हो पाती, यानी कि उस ऊष्मा का वहीं पर संचय होता रहता है। इसी संचयन के कारण ही इसमें जो केंद्र भाग है यहाँ पर ऊष्मा अधिक हो जाती है। और जो सतह का भाग है, क्रस्ट के नज़दीक का भाग है, बाहरी खोल जो है उसके पास में रेडियोधर्मी के पदार्थों की अधिकता है, लेकिन उसी सतह के माध्यम से परिचालन परिचालन के माध्यम से या विकिरण के माध्यम से यहाँ से ऊष्मा निष्कासित हो जाती है। इस ऊष्मा के पैदा होने में और निष्का निष्कासित होने में दोनों ही प्रक्रिया होने, विकिरण होने से तो ये ऊष्मा यहाँ पर नहीं संचय नहीं हो पाती। इस इसी के कारण जो है सतह के पास तापमान कम और केंद्र में ताप अधिक मिलेगा। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि केंद्र में ताप अधिक है, सतह के पास ताप कम है। तो आर्थर होम्स ने ये बताया। अब बात करते हैं संवहनीय तरंगों की कि संवहनी तरंगें नॉर्मली आप माइंड में कल्पना कर लो कि संवहनी तरंगें क्या हैं। अपने घर के अंदर जब चाय बनते वक्त एक बर्तन के अंदर जब उसे पानी को गर्म किया जाता है, उसके अंदर चाय पत्ती डाली जाती है। चाय की पत्ती जब गर्म जल के अंदर आप देखेंगे तो केंद्र बीच में से क्या है, ऊपर की तरफ उठती है, किनारे पे जाके क्या है, नीचे गिर जाती है। आप ये प्रक्रिया देखेंगे तो आपको एक बार केंद्र में देखेंगे तो आपको लगेगा कि नीचे से ऊपर की तरफ लगातार चाय की पत्ती आ रही है, लेकिन आप रियलिटी समझिए उसको कि वो ऊपर उठती है, सतह के उसके ऊपर सतह पे चलती है, फिर किनारे यानी कि उस बर्तन के किनारे तक पहुंचती है, फिर नीचे की तरफ गमन करती है, अधोगमन करती है, फिर सतह के साथ नीचे वाली सतह के साथ वापस चलती है, फिर जैसे ही जहां से हीटिंग मिलती है, उष्मा मिलती है, वो फिर से ऊपर की ओर चलती है। यानी प्रकृति का ये नियम कि गर्म पदार्थ ऊपर की ओर उठता है, ठंडा होने के पश्चात नीचे की तरफ गति करता है। हालांकि यहाँ पर क्या है, अत्यधिक गर्म, फिर कम गर्म और फिर कुछ कम गर्म, यानी कि है तो सारा गर्म ही, लेकिन अत्यधिक गर्म से कुछ अपेक्षाकृत किनारे वाले जो है वो उतरता हुआ जो इसका उतरता हुआ जो स्तंभ है वो क्या होता है, कुछ ठंडा होता है। तो अब बात करते हैं अपने संवहनीय तरंग सिद्धांत, जिन संवहनीय तरंगों का आर्थर होम्स ने उपयोग किया। वे संवहनीय तरंगे इस केंद्र से पैदा होती है और एक स्तंभ के रूप में ऊपर की तरफ उठती है। ये स्तंभ लगातार ऊपर की तरफ उठता है और कहां तक पहुंचता है? हमारे इस क्रस्ट तक। इस क्रस्ट क्रस्ट के पास पहुंचकर ये क्रस्ट से टकराकर दोनों तरफ गति करता है। किस तरफ? दोनों ही तरफ। इस क्रस्ट के साथ में नीचे नीचे अपने सतह के नीचे जहां हम खड़े हैं इसके नीचे ये एक इस तरफ और एक इस तरफ लगातार गति करता है। यानी कि इनका क्या है, एक सतह के पास जाके अपसरण होने लगता है। लगातार यही प्रक्रिया चलती है, नीचे से ऊपर की तरफ, ऊपर जाकर सतह के पास यानी कि क्रस्ट के पास पहुंचकर ये दोनों तरफ गति यानी अपसरण होता है। अब दूसरा क्षेत्र देखिए, जहां एक और केंद्र है वहां से भी यही प्रक्रिया हो रही है। केंद्र से ऊपर की तरफ, केंद्र से ऊपर की तरफ जो है वो संवहनी तरंगें उठती है, सतह के पास पहुंचती है और दोनों ओर क्या है, अपसरण होकर गति कर जाती है। सतह के साथ चलती हुई वो तरंग भी इस तरफ आती है और जो यहाँ से तरंग चली थी वो भी उस तरफ जाती है। इस स्तंभ की जो तरंग थी वो उस तरफ जाती है। अब दोनों तरंगें एक स्थान के ऊपर क्या है, टकराती है। उस स्थान पर टकराकर वो तरंगें फिर क्या करती है, नीचे की ओर गति करती है। जैसे मैंने बताया था चाय के बर्तन में किनारे पर टकरा के नीचे की ओर गति करती है, ऐसे ही यहाँ पर भी ये तरंगे आपस में टकराकर नीचे की तरफ गति करती है। ये तरंगे नीचे की तरफ गति करती है, वापस इस स्तंभ की तरंग इसी में आ जाती है, उस तरंग तरंग जो है उस स्तंभ की वो उसके साथ उधर को रोटेशन करती है। लगातार ये चक्रीय प्रक्रम चलता रहता है, इधर का यूं लगातार चलता रहता है। यानी संवहनीय तरंगे एक ऐसा जो जिसको अपने कन्वेंशनल conventional current कहते हैं, ये तरंगें लगातार जो है वो एक घड़ी की सुई की दिशा में और एक घड़ी की विपरीत सुई की दिशा में चलती है, सुई के विपरीत चलती है। अब ये तरंगें जिस स्थान से इनका अपसरण होता है उस स्थान के ऊपर क्या घटित होता है, जब ये सतह के पास पहुंचती है और इनका जो है एक दूसरे से अपसरण होता है तो वहां सतह के नीचे तनाव बल पैदा होता है। तनाव तनाव किसे कहते हैं? जब इंसान का दो तरफ ध्यान हो जाता है तो वो एकाग्रता नहीं कर पाता और तनाव में चला जाता है। ऐसे ही यहाँ पर भी दो तरफ अपसरण होता है और उस सतह के पास में जहां से दो तरफ अपसरण होता है ऊपर वाला क्षेत्र क्या होता है, तनाव, उसका अपसरण होने की वजह से वहां पर तनाव का बल काम करता है।
तनाव होने से उसके ऊपर की सतह क्या हो जाती है, टूट जाती है। टूटने की वजह से उसमें आप देखेंगे जब स्थल स्थल भाग के ऊपर अगर कोई क्रैकिंग आ जाती है तो वर्षा का जल उसमें भर जाता है या नदी का जल उसमें भर जाता है। वहां जब जल भर जाता है तो एक सागर का निर्माण हो जाता है। कुछ समय बीतता है वो सागर भी बड़ा हो सकता है क्योंकि क्रैकिंग और दूर हो रही है, क्योंकि अंदर अपसरण अभी भी जारी है। दोनों तरफ जो अपसरण, जो संवहनीय तरंगें जारी है तो ऊपर क्या है, लगातार ये बड़ा यानी चौड़ा हो सकता है, तो सागर से महासागर तक बन सकते हैं। अगर फिर ये टूट जाए, संवहनीय तरंगें ऊपर की तरफ आ जाए तो अपने साथ अंदर का जो मैग्मा है उसको लावे के रूप में बाहर निकाल देता है और ये लावा महासागर के बीच में क्या बन जाएगा, कटक। अंतः महासागरीय कटक के रूप में, यानी कटक क्या होता है, पर्वत श्रेणियां जो सागर में डूबी होती है। तो सागर या महासागर के बीच में कटक के रूप में, ज्वालामुखी निर्मित कटक के रूप में ये श्रृंखलाएं बन सकती हैं। ये इतना ही है, लेकिन बात करते हैं अपने जहां पर ये वाली संवहनी तरंग और दूसरे केंद्र की उठी हुई संवहनी है, उठते हुए दो स्तंभों की संवहनी तरंगें जहां पर बीच में जाकर मिलती है और एक गिरता हुआ स्तंभ बनता है, उस गिरते हुए स्तंभ पे चलते हैं और वहां समझते हैं कि क्या परिवर्तन होता है। अब जिस भाग में जहां पर संवहनीय तरंगें आपस में मिलती है वहां पर दोनों तरफ से लगातार ये लगातार मिलती है, जिसकी वजह से ऊपर वाले भाग पे, सतह के ऊपर जो है अभिसरण का प्रभाव पड़ता है। यानी अभिसरण क्या होता है, दो तरफ से तरंगें लगातार आती है तो उन्हें अभिसरण कहते हैं। यहाँ संपीडन बल काम करता है, दबाव पड़ता है और यहाँ पर ये तरंगें लगातार नीचे की तरफ गति करती है तो ऊपर का तल जो है वो नीचे बैठने लगता है, उसका अवतलन होने लगता है। और ये प्रक्रियाएं ज़्यादातर कहाँ कहाँ होती है, तो इन्होंने बताया कि महाद्वीपीय क्षेत्र में महासागरों की अपेक्षा रेडियोधर्मी पदार्थ अधिक होते हैं। तो रेडियोधर्मी पदार्थ जहाँ अधिक होते हैं वहाँ से, और जहाँ कम होते हैं वहाँ से, दोनों ही एक अप, यानी कि दोनों का जो महाद्वीपीय मगन तट है, यानी इस महाद्वीप जहाँ सागर के अंदर डूबा हुआ क्षेत्र जो है वो मगन तट कहलाता है, उसके नीचे जाकर दोनों ही तरंगें नीचे की तरफ गति करती हैं। ये लगातार नीचे की तरफ गति करती है तो ऊपर वाले क्षेत्र का सतह का क्या हो जाता है, अवतलन हो जाता है। अब अवतलन की क्रिया लगातार होती है क्योंकि वहां पर महाद्वीपीय क्षेत्र से चलता हुआ जो जल है या नदी है वो उसमें आके इकट्ठी हो जाती है। नदी का जल इकट्ठा होता है, साथ में अवसादीकरण भी होता रहता है। अवसादीकरण ही लगातार चलता है, तली में दबाव बढ़ता है, नीचे से ये संवहनीय तरंगें भी काम करती है, उसका अधोमुखी गति जो है वो ऊपर से नीचे की तरफ तली को अवतलित करती रहती है। तली लगातार धंसाव होता रहता है, ऊपर से नदियां लगातार उसमें क्या है, अवसाद डाल रही है।
अब क्या होता है, ये जो तरंगे हैं इन्हीं को अब देखो यहाँ पर क्या बन गया, भूसन्नति बन गई है। तली का लगातार धंसाव होगा, अवसादीकरण होगा, तो आप देख सकते हैं इस प्रकार की एक भूसन्नति का निर्माण हो जाएगा। अब आर्थर होम्स महोदय ने पर्वतों के निर्माण की भी क्या है, तीन अवस्थाएं बताई है। प्रथम अवस्था, द्वितीय अवस्था, तृतीय अवस्था। प्रथम अवस्था के अंदर इन्होंने कहा है कि जो संवहनीय तरंगे हैं वो कुछ तीव्र गति से चलती हैं, लेकिन यहाँ समय बहुत लंबा है, ये करोड़ों अरबों वर्षों तक लगातार चलती है और बनाती क्या है, भूसन्नति। जो मैंने अभी प्रक्रिया बताई थी आपको कि दोनों तरफ से तरंगे आकर नीचे की ओर जाती है, ये लगातार चलती है और ये बहुत लंबा समय होता है और ऊपर बन जाती है भूसन्नति, क्योंकि लगातार अवतलन जारी है और इधर से नदियों ने लगातार उसमें अवसादीकरण भी जारी रख रखा है, जिसकी वजह से यहाँ पर एक भूसन्नति का निर्माण हो जाता है। अब बात करते हैं अपनी द्वितीय अवस्था की। द्वितीय अवस्था के अंदर संवहनीय तरंगे और भी ज्यादा तीव्र हो जाती है। देखो पहली अवस्था में क्या था, सतह के पास में सतह के पास में जो है वो कम ठंडा, मतलब ठंडा पदार्थ था, गर्म नहीं था, और नीचे के अंदर में क्या था, गर्म पदार्थ। तो गर्म पदार्थ लगातार ऊपर की तरफ जो उठता है, इस तरफ इस तरफ से जो ऊपर उठता है वो नीचे की तरफ जा रहा था, उस तरफ से भी जो ऊपर उठा था वो इस दोनों जगह पे आके टकरा के नीचे की तरफ जा रहा था। तो नीचे गर्म पदार्थ था, केंद्र में गर्म पदार्थ था, ऊपर की तरफ ठंडा पदार्थ था। तो ये स्वाभाविकता ही है कि ऊपर जो है वो ठंडा पदार्थ है, वो अब कहाँ गति करेगा, वो इस संवहनीय तरंगों के साथ में वो जो ठंडे पदार्थ हैं वो भी गति कर जाएंगे। ठंडे पदार्थों की गति नीचे की तरफ चलेगी और नीचे से गर्म पदार्थ ऊपर की तरफ धीमे धीमे, संवहनीय तरंगें बहुत तीव्र गति से चलती है, लेकिन गर्म पदार्थ धीमे धीमे ऊपर उठता है और ठंडा पदार्थ धीरे धीरे नीचे जाता है। अभी तक ठंडा पदार्थ सतह के साथ ही है और कुछ ही मुड़ा है अभी तक, और गर्म पदार्थ नीचे केंद्र में है, कुछ ही ऊपर उठा है। तो ये प्रथम अवस्था है जिसमें भूसन्नति का निर्माण हो जाता है। द्वितीय अवस्था में बताया था आपको कि इनकी गति बहुत ज्यादा तीव्र हो जाती है, इनकी संवहनीय तरंगों की। संवहनीय तरंगों की तीव्र गति के कारण जो नीचे का गर्म पदार्थ है वो ऊपर, जैसे मोटर जितनी पानी की तेज चलती है पानी उतना ही तेज उठता है ना साथ में, तो हवा के साथ में पानी उठता है। तो हवा का रूप संवहनीय तरंगों का मानो, पानी को गर्म पदार्थों की तरह समझो, तो गर्म पदार्थ जो है वो ऊपर की तरफ उठने लगते हैं और उठ जाते हैं।
और ठंडे पदार्थ जो है वो नीचे की तरफ आ जाते हैं। गर्म पदार्थ अब ऊपर है, ठंडा पदार्थ नीचे है। नियम याद है ना, ऊपरी पदार्थ गर्म, यानी गर्म पदार्थ हमेशा ऊपर उठता है, उठ गया, ठंडा पदार्थ नीचे है, चला गया। अब ये अवस्था जब तीव्र गति से संवहनीय तरंगें चलती है तो दोनों जो अभिसरण क्षेत्र है, जहां पर दो तरंगें आपस में टकरा रही थी, दोनों तरफ की तरंगें आपस में टकरा रही थी, वहां पे तीव्रता के कारण क्या होता है, इस बनी हुई भूसन्नति के दोनों किनारों पे दबाव पड़ता है। दोनों किनारों पे दबाव पड़ेगा तो बीच का मलबा क्या हो जाएगा, उत्थित हो जाएगा। यानी कि यहां पर वलित पर्वतों का निर्माण अब हो चुका है, अब निर्माण हो चुका है। अब देखिए आप, इसके बाद में तृतीय अवस्था, इसमें संवहनीय तरंगें लगभग स्थिर सी हो जाती है। अब क्यों हो जाती है, देखो ठंडा पदार्थ ऊपर से अब नीचे चला गया था, नीचे से गर्म पदार्थ ऊपर आ गया था। गर्म पदार्थ अब नीचे नहीं जाएगा इसी क्रम के अंदर। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि गर्म पदार्थ की स्वाभाविकता होती है कि वो नीचे से ऊपर उठता है, ऊपर से नीचे नहीं, याद है ना। अब जब ये नीचे ऊपर से गर्म पदार्थ नीचे जाने की कोशिश में संवहनीय तरंगें उसको प्रयास करती है और नीचे से ठंडे पदार्थ को ऊपर लाने के प्रयास में रहती है, तो ये संभव नहीं हो पाता और संवहनीय तरंगें स्थिर हो जाती है, रुक जाती है, ब्रेक लग जाती है। अब ब्रेक से क्या होगा, अब तीसरी अवस्था क्या होगी, इसके उत्थान की अवस्था है। वलित पर्वतों का जो निर्माण हुआ था, अब वो वलित पर्वत ऊंचे उठने वाले हैं। कैसे उठेंगे? जब संवहनीय तरंगें दोनों तरफ से नीचे की तरफ गति करती है तो उनके साथ में कुछ मलबा भी नीचे की तरफ चला जाता है। अब ये संवहनीय तरंगें रुक चुकी है, स्थिर हो चुकी है। अब जो नीचे की तरफ ऊपर का पदार्थ था, भारहीन पदार्थ था वो, या जो ऊपर से जिन पदार्थों के ऊपर दबाव लगा रखा था किसने, संवहनीय तरंगों ने, उन पदार्थों को यहाँ नीचे की तरफ क्या है, दबा रखा था। अब वो संवहनीय तरंगों के रुकने की वजह से कुछ ऊपर की तरफ उठेंगे। और एक प्रक्रिया और, जो नदियां अवसाद डाल रही थी किसमें, भूसन्नति में, वो अब वलित पर्वतों के ऊपर नहीं, वलित वलित पर्वतों से नीचे की तरफ उतरने लगी थी। यानी कि अवसादीकरण की प्रक्रिया समाप्त हो चुकी थी। अवसादीकरण जब क्रिया समाप्त हुई तो इधर से अवसादीकरण की क्रिया समाप्त हुई, इधर से नीचे से मलबा ऊपर की तरफ वापस गति कर गया। दोनों ही प्रक्रिया एक साथ हुई, जिसकी वजह से ये वलित पर्वत विशालकाय पर्वतों में बदल गए। ये सिद्धांत काफी प्रचलित रहा, फिर भी कुछ विद्वानों ने इस पर क्या है आपत्तियां लगाई थी और कहा था कि संवहनीय तरंगें हमने नहीं सुनी, कि संवहनीय तरंगें धरातल के पृथ्वी के अंदर चलती है, हमें नहीं पता। फिर ये संवहनीय तरंगें अगर चलती है तो ये सतह के पास आकर मुड़ क्यों जाती है, सतह का अनुसरण क्यों करती है, इस सतह को तोड़कर बाहर भी आ सकती है। जैसा कि हमारी पृथ्वी के हर भाग पे क्या होगा, ज्वालामुखी अभिक्रियाएं होने लगेगी। ऐसा क्यों नहीं होता?
संवहनीय तरंगें जो है वो लगातार क्या है, अंदर ही रोटेशन क्यों करती है, हमें इसका जो है प्रमाण जो है वो इन्होंने नहीं दिया।